शिव ॐ, माइंड रीडिंग या दिमाग पढ़ने के फ़ायदे क्या होते हैं? माइंड रीडिंग का सबसे पहला फ़ायदा तो यह होता है कि तुम कभी भी अपने प्यार में धोखा नहीं पाओगे, क्योंकि जो धोखा देने वाला होता है उसके दिमाग में हर चीज़ पहले से ही बनने लगती है। उसके व्यवहार में परिवर्तन आता है, उसकी ध्वनि चेंज हो जाती है, उसकी आँखों की आकर्षण क्षमता में परिवर्तन दिखने लग जाता है। जब इंसान दिमाग रीडिंग करना सीख जाता है तो उसकी संवेदना दूसरी संवेदनाओं को पकड़ लेती है। इससे सामने वाला क्या करने वाला है उसे उसका आभास हो जाता है। जैसे कहा जाता है ना कि एक माँ को बच्चे की अगर मृत्यु होने वाली है, बच्चे के साथ कोई घटना घटी तो माँ को पता चल जाता है। माँ उठती है, अरे मेरे साथ बच्चा है, मेरे को सपना आया या ऐसा अनुभव है। इसका कारण क्या होता है? इसका कारण होता है कि माता से बच्चे का मानसिक संबंध जुड़ा होता है, यानी माता और बच्चा दोनों एक दूसरे के मन से जुड़े होते हैं। इसीलिए किसी के साथ अगर कुछ घटना घटित होती है तो दूसरे को आभास हो जाता है। यही माइंड रीडिंग के सिद्धांत पे भी काम करता है। जब तुम किसी से प्यार करते हो तो अगर वो शारीरिक संबंध के संबंधित प्यार है तो वह कभी भी माइंड रीडिंग में नहीं आ पाएगा, क्योंकि सिर्फ ज़रूरत के लिए वो प्यार माना जाता है। पर जब कोई व्यक्ति किसी को मानसिक तौर पे यानी पूर्ण मन से समर्पित होकर प्रेम करता है तो उसकी दिमाग की तरंगे सामने वाले व्यक्ति के दिमाग की तरंगों से जुड़ जाती हैं और उसके मन में क्या हो रहा है, वो क्या सोच रहा है, उसे आभास आना शुरू हो जाते हैं। माइंड रीडिंग का सबसे पहला सिद्धांत जो आता है वो त्राटक से ही शुरू होता है। त्राटक के बाद जब व्यक्ति स्वयं को नियंत्रित करना सीख जाता है तो वो दूसरे के दिमाग को नियंत्रित करने की क्षमता धीरे-धीरे विकसित करने लग जाता है। माइंड रीडिंग का सबसे बड़ा बेनिफिट आता है व्यवसाय में। जब तुम कोई व्यवसाय करते हो तो तुम्हें पता होता है कि कौन व्यक्ति सामान खरीदेगा और कौन व्यक्ति सामान नहीं खरीदेगा, जिससे तुम अपने समय को बचा सकते हो। मान लो कोई व्यक्ति आया, तुमने माइंड रीडिंग करी और तुमने जान लिया कि ये व्यक्ति सामान खरीदेगा, तो तुम उस पर ज़्यादा फोकस कर सकते हो। पर जब तुमने माइंड रीडिंग करके पता कर लिया कि ये सामान खरीदने नहीं आया है, तो तुम्हें उस पर ज़्यादा समय बर्बाद करने की आवश्यकता बच जाएगी और तुम ज़्यादा से ज़्यादा सामान अपना सेल कर सकोगे। अब जब हम माइंड रीडिंग करते हैं तो यहाँ पे एक चीज़ का और फ़ायदा था पति पत्नी के संबंध में। पत्नी पति के दिमाग को पढ़ सकती है, पति पत्नी के दिमाग को पढ़ सकता है। दोनों सामने तो एक दूसरे के प्रति समर्पित होते हैं, पर मन में अलग-अलग जीवन का नियम चलता रहता है, क्योंकि हमारा मन बहुत परिवर्तनशील होता है।
इसलिए कई बार तो लोगों को यही पता नहीं चल पाता कि पत्नी कहीं और संबंध बनाई है या पति कहीं और संबंध बनाए, पर घर में वो इतने समर्पित रहते हैं कि मानो इन जैसा कोई प्यार करने वाला ही नहीं। इसके लिए ही हम माइंड रीडिंग पे फोकस करते हैं। हमें ये समझना पड़ेगा जितनी भी शक्तियाँ बनी हैं सब हमारे फ़ायदे के लिए ही बनी, बस हमने उसको सीखना, अभ्यास करना और अपने जीवन में उसको विशेष स्थान देना छोड़ दिया है। इसलिए हम माइंड रीडिंग, टेलीपैथी ऐसी शक्तियों का उपयोग नहीं कर पाते क्योंकि हमें उसके पास समय ही नहीं, क्यों करें, क्या करें। पर जब हमारे साथ घटना घटित होती है तब हम इन चीज़ों के पीछे दौड़ना शुरू कर देते हैं। अब घटना तो घटित हो ही चुकी है तो दौड़ के भी क्या होगा, क्योंकि आधा समय तो निकल चुका है। तो दुर्घटना ना हो उसके पहले ही सचेत हो जाओ, और अगर पहले सचेत हो गए तो तुम अपनी साधना के द्वारा सीखो, समझो। जैसे मान लो आजकल केस होते हैं कि पति पत्नी को छोड़ देता है, भगा देता है, या पत्नी पति को छोड़ देती है, दोनों ऐसे ही चलता रहता है। या प्रेमी प्रेमिका को छोड़ देते हैं, दोनों एक दूसरे को छोड़ देते हैं, कोई एक दूसरे पे इंटरेस्ट नहीं रखते, पहले बहुत प्यार करते थे अब छोड़ देते। तो इन्हीं चीज़ों से बचने के लिए हमें माइंड रीडिंग सीखना चाहिए, क्योंकि माइंड रीडिंग से फ़ायदा ये होगा कि कभी भी तुम्हारे दिमाग, सॉरी, कभी भी तुम्हारे जीवन में कोई घटना घटित हो रही है तो उससे बच पाओगे और अपने जीवन को सहजता से, सरलता से बचाव करके आगे के जीवन को शुरू कर पाओगे। सीखो, समझो, आध्यात्मिक शक्ति का उपयोग करो, भागो मत। सब कुछ तुम्हारे लिए बना है, बस तुम्हें समर्पित होना है, सीखना है, आध्यात्मिक जीवन की शुरुआत करना है, तो सब कुछ तुम्हारे हाथ में होगा, सब कुछ तुम्हारे नियंत्रण में होगा। ऐसी कोई चीज़ नहीं जो इंसान नियंत्रित नहीं कर सकता। इसीलिए शेर चीते ताकतवर होते हैं, पर उन पे अधिकार, उन पे नियंत्रण करने की क्षमता सिर्फ इंसान के अंदर ही है। तो तुम इतने शक्तिशाली जानवर को नियंत्रित कर सकते हो तो इंसान को नियंत्रित करने में कोई बड़ी बात नहीं है। सीखो, समझो और आध्यात्मिक जीवन की शुरुआत करो। शिवम।